Hello friends, JMK education tube में आपका स्वागत है। मैं आपकी होस्ट आकांक्षा नया वीडियो लेकर फिर हाजिर हूँ। इस वीडियो में हम सामाजिक विज्ञान की अगली पाठ्य योजना बनाएंगे, पाठ्य योजना क्रमांक इक्यावन। हम इसकी 50 वीडियो यानी 50 पाठ्य योजना बना चुके हैं। यदि आप प्रीवियस पाठ्य योजना देखना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसे खोलिए, वहाँ पर आपको एसएसटी यानी सामाजिक विज्ञान की प्लेलिस्ट मिलेगी, उसे खोलकर आप प्रीवियस सारे वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो के टॉपिक पर चर्चा करना, जो कि है हमारी पाठ्य योजना क्रमांक इक्यावन। सबसे पहले आपको इस तरीके से ब्लैक बोर्ड फिलिंग बनानी है, जिसमें आप अपना नाम लिखेंगे, विद्यालय का नाम लिखेंगे, कक्षा डालेंगे, विषय डालेंगे, प्रकरण, दिनांक, कालखंड और समय। ये सारी चीज़ें आपको डालना है। ये आप जब भी डालेंगे, जब आप कक्षा में प्रेजेंटेशन करेंगे तो आपको ब्लैक बोर्ड पर भी बनाना है, जिसमें आपका जो भी पर्यवेक्षक होगा, अवलोकन करता होगा, वो आपके बारे में और आपकी पाठ्य योजना के बारे में जान सके। यदि आप अध्यापक हैं तो आपको यहाँ पे लिखना है छात्र अध्यापक का नाम, जैसे मैंने अपना नाम लिखा है। विद्यालय के नाम में जहाँ भी आपको प्रैक्टिस टीचिंग के लिए भेजा जाएगा उस विद्यालय का नाम आप लिखें। हो सकता है आपके महाविद्यालय में प्रैक्टिस टीचिंग कराई जाए तो आपको अपने महाविद्यालय का नाम लिखना है। कक्षा हमारी छठवीं का प्रकरण है, विषय सामाजिक विज्ञान है, प्रकरण है हमारा भारत के प्रमुख बंदरगाह। दिनांक जब भी आप इसको बनाएं और प्रेजेंट करें, सॉरी बनाएं बोल दिया मैंने, प्रेजेंट करें यानी कि कक्षा में जब पढ़ाएं वो दिनांक डालनी है, कालखंड डालना है और समय जितने भी मिनट का आपका वहाँ पे पीरियड लगता हो वो आपको डालना है। फिर उसके बाद आता है सामान्य उद्देश्य, जो कि हमने लिख दिया है यहाँ पे पूर्ववत, मतलब कि पूर्वानुसार, क्योंकि सारे सामाजिक विज्ञान के जो सामान्य उद्देश्य है सभी पाठ्य योजना में एक समान होते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पूर्वानुसार लिखा है। यदि आप लिखना चाहते हैं, आपकी ये पहली पाठ्य योजना और लिखना चाहते हैं तो प्रीवियस वीडियो से देखकर लिख सकते हैं, शुरू के वीडियो में आपको मिल जाएगा। और नहीं तो आप मुझसे बोले तो मैं आपको बता दूंगी कि कैसे मिल सकता है आपको, कहाँ कौन सी पाठ्य योजना में मिलेगा। आप हमको टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे मैं आपको पिक्चर दे दूँगी उसकी। और फेसबुक ग्रुप भी है हमारा, वहाँ भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे भी पोस्ट या कमेंट द्वारा आपको जो भी इससे रिलेटेड चीज़ें चाहिए तो वो आपको वहाँ पर मिल जाएंगी। फिर आपको लिखना है विशिष्ट उद्देश्य, जो कि आपके प्रकरण से संबंधित होते हैं। तो विद्यार्थी भारत के प्रमुख बंदरगाहों के विषय में ज्ञान प्राप्त कर सकेंगे, ये हो गया हमारा विशिष्ट उद्देश्य, यानी हमारा टॉपिक हम क्यों पढ़ा रहे हैं। फिर उसके बाद आता है सहायक शिक्षण सामग्री, तो इसमें हम बंदरगाह के चित्र, प्रत्येक बंदरगाह के पृथक पृथक चित्र ले लेंगे, रंगीन चौक ले लेंगे, लपेट श्यामपट्ट संकेतक। लपेट श्यामपट्ट का इस्तेमाल हम मूल्यांकन प्रश्न, गृह कार्य लिख कर ले जाने के लिए या कोई शिक्षण बिंदु भी लिख कर ले जाने के लिए कर सकते हैं। बहुत से लोग कमेंट कर कर पूछते हैं मैम लपेट श्यामपट्ट का क्या इस्तेमाल है, तो लपेट श्यामपट्ट का आप अपने आवश्यकता के अनुसार कुछ भी कोई भी तरीके से उसको उपयोग कर सकते हैं, या फिर मूल्यांकन प्रश्न, पुनरावृत्ति प्रश्न लिख लें आप, कक्षा कार्य, गृह कार्य लिख लें। बहुत सारी चीज़ें होती हैं। कुछ डायग्राम है, आप सभी चार्ट नहीं ले जा सकते, कुछ रफली बनाना चाहते हैं, कक्षा में टाइम लगता है ब्लैक बोर्ड पर बनाने, तो वो आप बना कर ले जा सकते हैं। शिक्षण विधि में हम यहाँ पे अर्थकथन विधि, व्याख्या विधि, प्रदर्शन विधि, प्रश्नोत्तर विधि, इन सभी का इस्तेमाल करेंगे। इनका या तो हम कॉलम बना सकते हैं या इस तरीके से डाल सकते हैं या दोनों भी कर सकते हैं। फिर आता है पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान के आधार पर ही हमारे इंट्रोडक्शन क्वेश्चन होते हैं, तो हमको बच्चों से यहाँ पे जानना होता है बच्चों का कि उनका पूर्व ज्ञान क्या है, उसी के अकॉर्डिंग हम उनसे प्रस्तावना के प्रश्न करेंगे, तभी हम अपने उद्देश्य कथन पर पहुँच पाएंगे। तो पूर्व ज्ञान क्या है? विद्यार्थी पहले से ये जानते हैं कि पानी के जहाज कहाँ ठहरते हैं। अगला हमारा पॉइंट है प्रस्तावना। प्रस्तावना में क्या करना है आपको, तीन कॉलम बनाने, क्रमांक, छात्राध्यापिका क्रिया या प्रश्न, विद्यार्थी क्रिया या विद्यार्थियों के संभावित उत्तर, या आप हेडिंग डाल सकते हैं। आप बच्चों से प्रश्न कर सकते हैं, चार्ट दिखाकर पूछ सकते हैं, बहुत तरीके से आप प्रस्तावना प्रश्न निकलवा सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला प्रश्न है, विद्यार्थियों व्यापार किन किन साधनों से होता है, तो बच्चे बताएंगे जहाज, रेलों से। फिर हम अगला प्रश्न करेंगे कि जहाज कितने प्रकार के होते हैं, तो बच्चों को पता है कि हवाई जहाज होता है, पानी का जहाज होता है। फिर हम अगला प्रश्न करेंगे कि पानी के जहाज कहाँ ठहरते हैं, तो वो बताएंगे बंदरगाहों में। हम उनसे पूछेंगे भारत के प्रमुख बंदरगाहों के नाम बताइए, तो वो उनको नहीं पता है, तो वो हो जाएगा हमारा समस्यात्मक प्रश्न। यानी अब हमको अपना उद्देश्य कथन बोलना है, और जब हम उद्देश्य कथन बोलेंगे तभी हम कक्षा में प्रकरण डालेंगे, तब तक हमारा प्रकरण कक्षा में नहीं डला रहेगा, वहाँ पे ब्लैंक जगह छूटी रहेगी। और जब हम उद्देश्य कथन बोलते हैं कि बच्चों आज हम भारत के प्रमुख बंदरगाहों के बारे में अध्ययन करेंगे या पढ़ेंगे या ज्ञान प्राप्त करेंगे, तब आपको वहाँ पे प्रकरण डालना है। उद्देश्य कथन के बाद आता है प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में आपको कॉलम बनाने हैं, शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापिका क्रिया, विद्यार्थी क्रिया और श्यामपट्ट कार्य। यदि आप विधि का कॉलम बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे बीच में आप विधि का कॉलम बना सकते हैं। तो जहाँ हम कथन बोल रहे हैं आपको कथन विधि डालना है, प्रश्नोत्तर कर रहे हैं प्रश्नोत्तर विधि डालना है, एक्सप्लेन कर रहे हैं तो आपको व्याख्या विधि डालना है, और हम यदि चार्ट दिखा रहे हैं तो आपको प्रदर्शन विधि डालना है। शिक्षण बिंदु में छात्राध्यापिका पहले कथन द्वारा बताएंगी कि विदेशी व्यापार मुख्यतः तीन बंदरगाहों से होता है, कलकत्ता, मुंबई और चेन्नई। यहाँ पे पहला जो हमारा शिक्षण बिंदु है वो है कोलकाता बंदरगाह। कोलकाता बंदरगाह के बारे में आप बच्चों को बताएंगे। यहाँ पे प्रमुख बंदरगाहों को आप ब्लैक बोर्ड पर लिख देंगे, और इन पूरे समय पे विद्यार्थियों की क्रिया क्या होगी वो ध्यानपूर्वक सुनेंगे, समझेंगे व नोट करेंगे। कोलकाता बंदरगाह के बारे में हम बच्चों को बताएंगे कि कोलकाता बंगाल जो बंदरगाह है वो बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली हुगली नदी के मुख्य द्वार पर बसा है। अंग्रेज व्यापारियों के व्यापार द्वारा यह छोटे से गांव से उन्नत करके एक प्रसिद्ध नगर तथा बंदरगाह बन गया। इस तरीके से आपको एक्सप्लेन करना है थ्योरी, बच्चों को सारी चीज़ें बताना है। प्रमुख शिक्षण बिंदु आप यहाँ पर ब्लैक बोर्ड पर भी ब्लैक बोर्ड वर्क में करते जाएंगे। और जैसा मैंने आपको बताया, विद्यार्थी क्या करेंगे, ध्यानपूर्वक सुनेंगे, समझेंगे और नोट करेंगे। आप पूरा डिटेल में कोलकाता बंदरगाह के बारे में उनको बताएंगे कि रेलों के बन जाने से ये नगर सारे देश से संबंधित हो गया। इस बंदरगाह की उन्नति का कारण उपजाऊ घना बसा गंगा का मैदान है। यहाँ से चाय, जूट, कोयला, मैंगनीज, अभ्रक और बाहर जाता है और मशीन, तेल, धातु की बनी चीज़ें, रासायनिक पदार्थ, ये सब जो है बुलाते हैं, वहाँ पर आने वाला माल है। तो ये सब आप बच्चों को क्या करेंगे, ब्लैक बोर्ड पर लिख कर भी बताएंगे। आयातित वर्ष वस्तुएं और निर्यात, जैसे यहाँ पे हमने आयात लिख दिया कि मशीन, मोटर, तेल ये आयात होती है और निर्यात में डाला हुआ है कि चाय, जूट, कोयला, अभ्रक ये सब निर्यात होता है। तो ये आपको ब्लैक बोर्ड पर बीच बीच में समझाते समय मुख्य बिंदु लिखना है। फिर आपको बौद्ध प्रश्न करना है, यानी आपने जो भी उनको बताया, समझाया, उससे रिलेटेड आप उनसे कुछ बौद्ध प्रश्न करेंगे। बौद्ध प्रश्न का मतलब ही ये होता है कि हमने जो भी उनको एक्सप्लेन किया है अभी हम उसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन कर लेंगे। तो यहाँ हम पूछेंगे कोलकाता कहाँ स्थित है, तो वो बताएंगे। उनका आंसर हमको विद्यार्थी व्यवहार में लिखना है और साथ ही उनका आंसर हमको ब्लैक बोर्ड पर भी लिखना है कि कोलकाता कहाँ, बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली हुगली नदी, यहाँ पे न, नहीं लिखा गया है, नदी के मुख्य द्वार पर बसा है। फिर कोलकाता बंदरगाह कहाँ, कोलकाता बंदरगाह से निर्यात वस्तुओं के नाम बताइए, तो वो बताएंगे जूट, चाय। दो वस्तुओं के नाम पूछ सकते हैं आप, पूरे भी पूछ सकते हैं। और जो जो बच्चे बताएं उनको ब्लैक बोर्ड पर भी लिखें, और कुछ यदि वो बच्चे नहीं बता पाते हैं तो वो भी आपको ब्लैक बोर्ड पर लिख देना है। फिर आपको मुंबई बंदरगाह के बारे में बताना है, तो वो आप बताएंगे कि मुंबई बंदरगाह टापू और देश के मध्य सुरक्षित है। स्वेज नहर के बन जाने से इसकी विशेष उन्नति हो गई है। विद्यार्थी क्या करेंगे, ध्यानपूर्वक सुनेंगे। जैसे आपने पहले आयात और निर्यात वस्तुएं ब्लैक बोर्ड पर लिखी थी, आपको यहाँ पे भी आयात और निर्यात वस्तुओं को ब्लैक बोर्ड पर लिखना है। बताना है आपको मुंबई की पृष्ठभूमि में कपास बहुत उन्नत होता है तथा सूती मिल है। यहाँ पे इस तरह के बंदरगाह की उन्नति के मुख्य कारण हैं। यूरोप से आने वाली मोटरें, मशीन, दवाइयाँ आदि यहीं उतरती हैं।
तो यही चीज़ें आप ब्लैक बोर्ड पर लिख देंगे कि ये आयात होता है। फिर आप बताएंगे चमड़ा, कपास, खली, सूती कपड़े और धातु यहीं से बाहर जाते हैं, तो आप निर्यात वस्तुएं लिख देंगे। विदेशों में जाने वाली यात्री वाले जो यात्री होते हैं वहीं यहीं से आते जाते हैं, ये आप उनको एक्सप्लेन करेंगे। यहीं पे आप उनको चार्ट भी दिखाते जाएंगे, जो भी बंदरगाह के बारे में आप उन्हें बताएंगे, जैसे मुंबई बंदरगाह के बारे में बता रहे हैं, इसका चार्ट बनवा बना के ले जाइए या फिर आप प्रिंट निकलवा सकते हैं। बनाना थोड़ा कठिन होता है लेकिन आपको इसका प्रिंट बहुत अच्छे से आप निकलवा सकते हैं और वो क्लास में दिखा सकते हैं। मुंबई बंदरगाह कहाँ स्थित है, ये बहुत प्रश्न करेंगे। जैसा मैंने आपको बताया बहुत प्रश्न यानी कि हमने जो उनको अभी एक्सप्लेन किया उससे रिलेटेड हमको बहुत प्रश्न पूछना है। तो हम पूछेंगे मुंबई बंदरगाह कहाँ स्थित है, वो बताएंगे टापू पर। तो हम उनको बताएंगे, करेक्ट करेंगे उनके सेंटेंस को कि टापू पर देश के मध्य स्थित है, यदि वो यदि इतना पूरा नहीं बता पाते हैं तो। और हमको बच्चों के आंसर को ब्लैक बोर्ड पर तो लिखना ही है। फिर हम उनसे अगला प्रश्न करेंगे, मुंबई बंदरगाह बंदरगाह पर आयातित वस्तुओं के नाम बताइए, तो वो बताएंगे मोटर, मशीन, दवाइयाँ। ये आंसर भी आपको ब्लैक बोर्ड पर लिखना है। फिर आप चेन्नई बंदरगाह के बारे में बताएंगे कि चेन्नई बंदरगाह प्राकृतिक नहीं है। मानचित्र को देखने से ज्ञात होता है कि ये भारत के पूर्वी घाट एक दीवार की भांति है, यानी ये कृत्रिम बंदरगाह है, प्राकृतिक नहीं है। विद्यार्थी को आपको ये बताना है और उसकी एक लोकेशन बताना है, वहाँ से क्या आयात होता है, क्या निर्यात हो जा होता है, वो बताना है। विद्यार्थी क्या करेंगे, ध्यानपूर्वक सुनेंगे, समझेंगे और अपनी पुस्तिका में लिखेंगे। निर्यातित वस्तु बताएंगे आप उनको कि यहाँ से चमड़ा, मूंगफली, नारियल, हड्डी, धातु और तम्बाकू जाता है और आता क्या है, कोयला, साइकिल, चावल, मोटर और कागज़। ये सारी चीज़ें आपको उनको ब्लैक बोर्ड पर एक्सप्लेन करना है। फिर उसके बाद बोध प्रश्न करना है कि चेन्नई का बंदरगाह किस प्रकार का है, तो वो बताएंगे प्राकृतिक नहीं है। तो फिर आपको उनको बताना है कि ये कृत्रिम है, जो प्राकृतिक नहीं होता है उसको हम कृत्रिम कहते हैं, मानव द्वारा बनाया हुआ। फिर हम अगला प्रश्न करेंगे कि चेन्नई बंदरगाह पर आयात दो वस्तुओं के नाम बताइए, तो वो नाम बताएंगे साइकिल, कागज़, आपको ब्लैक बोर्ड पर भी लिखना है। फिर आप उनसे पूछेंगे चेन्नई बंदरगाह पर निर्यात वस्तुओं के नाम बताइए, वो वस्तुओं के नाम बताएंगे, तो आपको वो भी ब्लैक बोर्ड पर लिखना है। जैसे चमड़ा, नारियल, धातु, जो भी वो बताते जाते हैं ब्लैक बोर्ड पर लिखना है। जो ना ना बता पाएँ वो भी आपको अपनी तरफ से ऐड कर कर ब्लैक बोर्ड पर लिखना है। फिर उसके बाद आपको इस तरीके से श्यामपट्ट प्रारूप लगाना है। इसके लिए आप क्या करेंगे, कार्ड शीट लेंगे ब्लैक, उसको इस तरीके से ब्लैक बोर्ड आकार में काटेंगे और क्रमांक डालेंगे, ब्लैक बोर्ड फिलिंग जो शुरू में हम बनाते हैं वो, और प्रमुख शिक्षण बिंदु यहाँ लिख देंगे, जैसे कि बंदरगाह के बारे में लिख दें तीन प्रमुख बंदरगाहें, या एक कोई बंदरगाह की डिटेल लिख दें, क्योंकि यहाँ पे हमको प्रारूप लिखना है, बाकी हमने ब्लैक बोर्ड वर्क करते चले हैं।
तो यहाँ पे से प्रारूप लिखना है, जैसे हमने डाला है श्यामपट्ट प्रारूप। इसी तरीके से आपको चार्ट का प्रारूप भी लगाना होता है। छोटा सा जो भी आप चार्ट कक्षा में बड़ा बनाते हैं वो आपको छोटा सा लगाना है। तो इस श्यामपट्ट प्रारूप के बाद आप वो चार्ट प्रारूप लगा दीजिए, या जहाँ पर चार्ट दिखाते हैं वहाँ भी लगा सकते हैं। फिर उसके बाद आता है पुनरावृत्ति प्रश्न, यानी आपने पाठ को पढ़ा दिया, समझा दिया, एक्सप्लेन कर दिया, फिर आप आता है उसकी पुनरावृत्ति कराने का, एक्सप्लेन करने का टाइम कि हमने जो बच्चों को समझाया उनको किस हद तक कितना समझ में आया है। तो यहाँ पर इनको हम कहीं-कहीं मूल्यांकन प्रश्न भी डालते हैं। तो आपको यदि मूल्यांकन प्रश्न लिखने का है तो आप इसको मूल्यांकन प्रश्न भी डाल सकते हैं। और इस तरीके से आप उनको से प्रश्न पूछ सकते हैं कि बंदरगाह किसे कहते हैं, मुंबई बंदरगाह कहाँ स्थित है, आयात निर्यात वस्तुओं से तुम क्या समझते हो, चेन्नई का बंदरगाह कैसा बंदरगाह। ये पुनरावृत्ति प्रश्न आप कर लेंगे। इसको आप लपेट श्यामपट्ट पर लिख कर ले जा सकते हैं, जिससे आपके समय की बचत होगी, प्रश्न आप भूलेंगे नहीं। और जो आपके बोध प्रश्न थे वो भी आपके पुनरावृत्ति प्रश्न हो सकते हैं, तो आप यहाँ पे कुछ और प्रश्न भी ऐड कर सकते हैं। लपेट श्यामपट्ट पर लिखने से क्या होगा कि आप श्यामपट्ट को खोलेंगे, कक्षा में टांग देंगे और बच्चों को पढ़ के बता देंगे और वो उसका आंसर बताएंगे। तो इससे आपकी हेल्प हो जाती है, आप भूलते नहीं हैं, प्रश्नों को अच्छे से पाठ्य योजना का प्रस्तुतिकरण कर पाते हैं। फिर आता है गृह कार्य। आप होमवर्क देंगे कि विद्यार्थी इन बंदरगाहों से आयात और निर्यात की जाने वाली वस्तुओं की तालिका बना के लाइए, यानी आपने सभी चीज़ों को बता दिया है, अब उनको एक ही टेबल में सारी चीज़ें बनाकर लेके आने के लिए आप उनको होमवर्क देंगे, जिससे वो उस पार्ट का उनका रिवीजन हो जाएगा और उनको सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। दूसरे दिन आपको उनका होमवर्क चेक भी करना है, तभी वो करके लाएंगे। यदि आप चेक नहीं करेंगे उनके पिछले दिन का होमवर्क तो वो अगले दिन भी नहीं करके लाएंगे। और आपको एक ही कक्षा में लगातार पढ़ाना होता है सारे lesson plan, तो आपको ये कार्य भी करना नहीं तो पर्यवेक्षक टिप्पणी आपको नेगेटिव मिलेगी। उसके बाद आता है पर्यवेक्षक टिप्पणी। इसमें आपका जो भी पर्यवेक्षक होगा टिप्पणी देकर बताएगा कि पाठ का प्रस्तुतिकरण कैसा था, अच्छा था, बुरा था, क्या सुधार की आवश्यकता है। ऐसे कुछ पॉइंट लिख देंगे, जैसे कि प्रस्तावना प्रश्न अच्छे थे, सरल थे, बच्चों ने उत्तर दिए, प्रस्तावना द्वारा आप उद्देश्य कथन निकाला गया, यानी प्रकरण निकाला गया, उद्देश्य कथन तक पहुंचा गया, राइटिंग कैसी थी, चार्ट कैसा था, बच्चों पर नियंत्रण कैसा था, बहुत सारी चीज़ें आपको पर्यवेक्षक यहाँ पर टिप्पणी देकर बताते हैं। उसके बाद आता है हस्ताक्षर का कॉलम, आपके हस्ताक्षर और सुपरवाइज़र के हस्ताक्षर। आप यहाँ पे चाहें तो विषय शिक्षक या परामर्शदाता के हस्ताक्षर का कॉलम भी तीसरा बना सकते हैं। यहाँ पे वीडियो समाप्त होता है। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छा लगता है लाइक कीजिए, दोस्तों से शेयर कीजिए। यदि हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, जिससे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप समय पर उसका लाभ ले सकें। आप हमको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में और फेसबुक ग्रुप में भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आप हमसे क्वेश्चन कर सकते हैं और हमसे भी मदद ले सकते हैं, और आपके सहपाठी जो आप ही की तरह B.Ed या d.el.ed कर रहे हैं वो भी वहाँ उस ग्रुप में ऐड है, तो आप उनसे भी हेल्प ले सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।